हेलो जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। दोस्तों यहां पर लेके आए हूं जो लोग आईटीआई कंप्लीट किए हैं या जो लोग आईटीआई कर रहे हैं उनके लिए थ्योरी से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि चैप्टर है इसमें डीसी जनित्र। और ये जो आपका क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो हमारी आज की वीडियो होने वाली है पाँच नंबर की वीडियो होने वाली है। अर्थात पिछली वीडियो आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर हम आते हैं इक्यासी से। कह रहा है क्वेश्चन कि चुंबकीय फ्लक्स के एक समान वितरण के लिए आर्मेचर के चारों ओर, तो दोस्तों चारों ओर क्या स्थापित किए जाते हैं? तो देखिए चुंबकीय फ्लक्स के एक समान वितरण के लिए आर्मेचर के चारों ओर पोल शू स्थापित किए जाते हैं। और पोल शू क्या होता है? जो पोल शू होता है ये कोर पर फील्ड कॉइल स्थापित करता है और पोल के साथ जुड़ा हुआ जो अधिक क्षेत्रफल वाला भाग जो होता है उसी को हम पोल शू कहते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर होगा दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर बयासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि सामान्यतः आर्मेचर प्रतिरोध का मान होता है, जो आर्मेचर प्रतिरोध होता है उसका मान क्या होता है? एकदम सिंपल में पूछ रहा है दोस्तों। देखिए जो साधारणतः की बात कर रहा है तो आर्मेचर प्रतिरोध का मान एक ओम होता है और जनित्र एवं मोटर में घूर्णन करने वाला जो भाग होता है जिसमें आर्मेचर कॉइल स्थापित की जाती है उसको हम आर्मेचर कहते हैं। और आर्मेचर का प्रतिरोध एक ओम तथा फील्ड प्रतिरोध का मान 100 ओम से अधिक होता है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तिरासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी जनित्र में लैंप वाइंडिंग स्थापित करने का कारण है। तो दोस्तों इसका रीजन पूछ रहा है कि किसी जनित्र में लैंप वाइंडिंग स्थापित करने का जो कारण है वो क्या है। देखिए दोस्तों किसी जनित्र में लैंप वाइंडिंग स्थापित करने का कारण है कि अधिक धारा व कम वोल्टेज प्राप्त करना, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। दोस्तों जो लोग आज मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनसे कहना चाहता हूँ कि डेली जो हमारे वीडियो है रात नौ बजे आती है, बिल्कुल लाइव क्लास चलाई जाती है। तो जो लोग सेशन में जुड़ना चाहते हैं डेली रात नौ बजे आप तैयार कीजिए। और अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब का, उस पर क्लिक करके घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए ताकि हम जब भी लाइव क्लास लेके आए तो आपके पास नोटिफिकेशन जाए और आप क्लास से जुड़ सकें। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौरासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि चार पोल वाले सिंपलेक्स लैंप वाउंड जनित्र में समांतर पथों की संख्या होगी, दो होगी या चार होगी या छह होगी या आठ होगी। तो दोस्तों देखिए चार पोल वाले सिंपलेक्स लैंप वाउंड में जनित्रों में समांतर पथों की जो संख्या यदि चार होगी तो ये कैसे होगी, क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि ए बराबर क्या होता है, चार होता है। तो इसमें भी दोस्तों हमारा क्या होगा, यहाँ पर भी हमारा चार ही होगा। तो यहाँ पर हम बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट मारेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, हम क्वेश्चन नंबर आते हैं पचासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी जनित्र के ब्रशेज का वोल्टेज ड्रॉप बढ़ जाएगा यदि, कब बढ़ेगा, ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन देख लीजिएगा तो आपका कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। पहला ऑप्शन दिया गया कि लोड करंट बढ़ जाए तब, या प्रेरित वोल्टेज बढ़ जाए तब, या लोड करंट घट जाए तब, या प्रेरित वोल्टेज घट जाए तब। कब होगा दोस्तों, तो देखिए किसी जनित्र में ब्रशेज का वोल्टेज ड्रॉप बढ़ जाएगा यदि लोड धारा बढ़ जाए तब। अर्थात लोड धारा बढ़ने का तात्पर्य यह है कि लोड का बढ़ना होता है, अर्थात लोड बढ़ेगा तब ब्रशेज का वोल्टेज ड्रॉप का मान भी बढ़ेगा। और यहाँ पर ब्रशेज का यदि ड्रॉप का सूत्र की बात किया जाए तो यहाँ पर आपका होता है आई ए आर ए होता है, अर्थात वोल्टेज ड्रॉप बराबर होता है आई ए आर ए होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा जो सही आंसर होता है वो आपका ऑप्शन नंबर ए होता है, अर्थात लोड करंट बढ़ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हम करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छियासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी शंट जनित्र के द्वारा पर्याप्त विद्युत वाहक बल पैदा करने के लिए शंट फील्ड सर्किट का प्रतिरोध, ऑप्शन देख लीजिए, क्रिटिकल प्रतिरोध से अधिक होना चाहिए, बी ऑप्शन दिए गए क्रिटिकल प्रतिरोध से कम होना चाहिए, सी ऑप्शन दिए गए अनंत होना चाहिए और डी ऑप्शन दिए गए उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों देखिए किसी शंट जनित्र के द्वारा पर्याप्त विद्युत वाहक बल पैदा करने के लिए शंट फील्ड सर्किट का प्रतिरोध क्रिटिकल प्रतिरोध से कम होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों शंट फील्ड प्रतिरोध का वह अधिकतम मान जिस पर कोई डीसी शंट जनित्र विद्युत वाहक बल पैदा कर सकता है वो आपका क्रिटिकल प्रतिरोध कहलाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा जनित्र बिना अवशिष्ट चुंबकत्व के भी विद्युत वाहक बल पैदा कर सकता है, कौन है इसमें? तो दोस्तों पहला आपका दिया गया सीरीज जनित्र, बी ऑप्शन दिया गया शंट जनित्र और सी ऑप्शन दिया गया कंपाउंड जनित्र और डी ऑप्शन दिया गया पृथक उत्तेजित जनित्र। तो देखिए दोस्तों जो आपका पृथक उत्तेजित जनित्र होता है ये बिना अवशिष्ट चुंबकत्व के भी विद्युत वाहक बल पैदा कर सकता है। इसमें क्या होता है, तो इसमें फील्ड कॉइल को बैटरी अथवा डीसी स्रोत से विद्युत वाहक बल प्रदान करना पड़ता है और इस प्रणाली का उपयोग बड़े बड़े जनित्रों में किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठासी पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि यदि किसी डीसी शंट जनित्र का अवशिष्ट चुंबकत्व समाप्त हो जाए तो उसे पुनः प्राप्त करने के लिए क्या करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और थोड़ा सा दिमाग लगाने का भी क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों यदि किसी डीसी शंट जनित्र का यदि अवशिष्ट चुंबकत्व समाप्त हो जाता है तो उसे पुनः प्राप्त करने के लिए हम शंट फील्ड को कुछ मिनट के लिए बैटरी से संयोजित कर देंगे, तब हमारा क्या हो जाएगा, पुनः प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो सही ऑप्शन दिया गया वो आपका ऑप्शन नंबर बी दिया गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों। जो लोग अभी तक हमारे वीडियो पर लाइक नहीं किए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो पर एक लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि वो भी क्लास से जुड़ सकें। चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नवासी पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी डीसी स्व उत्तेजित जनित्र में अवशिष्ट चुंबकत्व समाप्त हो जाने का प्रमुख कारण क्या है। यहाँ पर दोस्तों आपसे रीजन पूछ रहा है कि उसका इसका कारण क्या हो सकता है। पहला यहाँ पर ऑप्शन दिया गया भारी ओवरलोडिंग, बी ऑप्शन दिया गया गंभीर शॉर्ट सर्किट और सी ऑप्शन दिया गया आपका जनित्र को लंबे समय तक निष्प्रयोजन अथवा अवस्था में रखना और डी ऑप्शन दिया गया उपयुक्त तीनों। तो दोस्तों देखिए इसमें आपका सही होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी ही सही होगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को मालूम है कि किसी डीसी स्वयं उत्तेजित जनित में अवशिष्ट चुंबकत्व समाप्त हो जाने का जो प्रमुख कारण होता है वो भारी ओवरलोडिंग और गंभीर शॉर्ट सर्किट या जनित्र को लंबे समय तक बंद या बेकार अवस्था में रख देना, इससे भी आपका होता है। तो यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आते हैं नब्बे पे। कह रहा है क्वेश्चन कि स्थिर वोल्टेज बैटरी चार्जिंग विधि के लिए कौन सा जनित्र उपयुक्त है। यहाँ पर आपका जनित्र का नाम दिया गया, जैसे कि पहला ऑप्शन दिया गया क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनित्र, बी ऑप्शन दिया गया शंट जनित्र और सी ऑप्शन दिया गया सीरीज जनित्र और डी ऑप्शन दिया गया डिफरेंशियल कंपाउंड जनित्र। तो दोस्तों देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जब स्थिर वोल्टेज बैटरी चार्जिंग विधि के लिए शंट जनित्र उपयुक्त होता है तो इसमें आर्मेचर का कॉइल समांतर में जोड़ा जाता है और इसका जो आउटपुट होता है ये विद्युत वाहक बल पर स्थिर रहता है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर शंट जनित्र, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्यानवे पे आते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी शंट जनित्र की आर्मेचर करंट की गणना निम्न सूत्र से की जा सकती है, अर्थात इनमें जो आपका सूत्र दिया गया है वो कौन सा ऐसा सूत्र है जिसके द्वारा हम आर्मेचर करंट की गणना आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर डीसी शंट जनित का आर्मेचर धारा की गणना के लिए जो सूत्र होता है हमारा आई ए, क्या होता है दोस्तों, आई ए बराबर I L plus I S H होता है, जो कि यहाँ पर हमारा थोड़ा सा यहाँ पर अलग दे दिया गया है, अर्थात आई ए को बाहर निकाल दिया गया है। तो हम जब आई ए को बाहर निकालेंगे तो इसमें हमारा जो सही मैच करेगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी करेगा। अब बहुत लोग इसमें भी तोड़ने लगेंगे तो इसमें आपका कोई भी फायदा नहीं है, यहाँ पर साफ आपका लिखा गया है आई ए बराबर I L plus I S H. बहुत लोग माइनस को मार देते हैं लेकिन माइनस वाला बिल्कुल गलत होता है, यहाँ पर सी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर, और यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों यदि हम बात करें कि इसमें आई ए क्या है, बहुत लोगों को कंफ्यूजन होगा कि इसमें आई ए क्या है, तो इसमें आपका आई ए जो है ये आपका जो होता है ये आर्मेचर धारा होता है, और I L क्या होता है तो ये आपका भार हार धारा होता है, और I H, I S H क्या होता है तो ये आपका शंट फील्ड धारा होता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे पे। कह रहा है क्वेश्चन कि स्पार्किंग रहित कम्यूटेशन प्राप्त करने के लिए कार्बन ब्रश का प्रयोग करना चाहिए, बी ऑप्शन दिया गया इंटरपोल्स का प्रयोग करना चाहिए, सी ऑप्शन दिया गया कंपेंसेटिंग वाइंडिंग का प्रयोग करनी चाहिए और उपयुक्त तीनों विधियों का प्रयोग करना चाहिए। अर्थात इस ऑप्शन में जो दिया गया है उसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखिए दोस्तों, स्पार्किंग रहित कम्यूटेशन प्राप्त करने के लिए यहाँ पर तीनों विधियों का हमको प्रयोग करना चाहिए, अर्थात पहला भी और दूसरा भी और तीसरा भी। तो इसलिए हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर के उपयुक्त तीनों विधियों का क्या करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तिरानवे पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी डीसी जनित्र के असंतृप्त पोल पर आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव होगा, चुंबकन या चुंबकन। यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया बी चुंबकन और दूसरा ऑप्शन दिया गया चुंबकन और यहाँ पर क्रॉस चुंबकन और यहाँ पर दिया गया अनुचुंबकन। तो दोस्तों देखिए ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका आरआरबी यहाँ पर देखा पूछा गया है, आपका 2009 में क्वेश्चन आपका पूछा गया है और 2014 में भी आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए किसी डीसी जनित्र के असंतृप्त पोल पर आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव क्रॉस चुंबकन होगा। कब? जब जनित्र के ब्रशों को आर्मेचर की घूर्णन दिशा में आगे की ओर खिसकाकर लगाने से आपका ये क्या होगा, आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव घट जाएगा। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन के अनुसार मारेंगे ऑप्शन नंबर सी क्रॉस चुंबकन, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौरानवे पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी डीसी जनित्र में प्रयुक्त इंटरपोल की ध्रुवता होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए किसी डीसी जनित्र में प्रयुक्त इंटरपोल की ध्रुवता घूर्णन दिशा में अग्रगामी पोल की ध्रुवता के समान होगी। कब? जब इंटरपोल को आर्मेचर के श्रेणीक्रम में संयोजित किया जाएगा तब। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पंचानवे पे। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी जनित्र में इंटरपोल्स का संयोजन किया जाता है। डीसी जनित्र में इंटरपोल्स का संयोजन किया जाता है अर्थात किस क्रम में किया जाता है, क्वेश्चन पूछने का ये मतलब है। तो दोस्तों डीसी जनित्र में इंटरपोल्स का संयोजन आर्मेचर के श्रेणी क्रम में किया जाता है और जनित्र के दो मुख्य पोल्स के बीच में स्थापित किया गया अतिरिक्त पोल इंटरपोल कहलाता है आपका। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर छियानवे पे। यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन कह रहा है कि उच्चतम दक्षता प्राप्त करने के लिए डीसी जनित्र में ब्रशों को रखना चाहिए। कहाँ पर रखना चाहिए? जीएनए पर, मतलब कि ज्यामितीय उदासीन अक्ष पर। यह बी ऑप्शन दिया गया एमएनए पर, मतलब चुंबकीय उदासीन अक्ष पर, और सी ऑप्शन दिया गया जीएनए तथा एमएनए दोनों पर, और डी ऑप्शन दिया गया कहीं भी। तो दोस्तों देखिए उच्चतम दक्षता प्राप्त करने के लिए अर्थात एफिशिएंसी उच्चतम प्राप्त करने के लिए हम डीसी जनित्र में ब्रशों को चुंबकीय उदासीन अक्ष अर्थात एमएनए पर रखना चाहिए और इस प्रभाव के कारण ही क्या होता है, आर्मेचर के घुमाव की दिशा में एमएनए और जीएनए से फाई अंश खिसक जाती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आप क्वेश्चन नंबर संतानवे पे आते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस तरह का आप क्वेश्चन प्राप्त करना चाहते हैं तो डेली रात नौ बजे तैयारी कीजिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। क्वेश्चन नंबर संतानवे पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि लंबी पारेषण लाइन के द्वारा किसी लोड को स्थिर वोल्टेज प्रदान करने के लिए कौन सा कंपाउंड जनित्र उपयुक्त होता है? ओवर कंपाउंड जनित्र या फ्लैट कंपाउंड जनित्र या अंडर कंपाउंड जनित्र या डिफेंशियल कंपाउंड जनित्र। तो दोस्तों देखिए, लंबी पारेषण लाइन के द्वारा किसी लोड को स्थिर वोल्टेज प्राप्त करने के लिए ओवर कंपाउंड जनित्र उपयुक्त रहेगा। तो यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों। और यदि यहाँ पर बात किया जाए यहाँ पर कि यदि किसी कंपाउंड जनित में सीरीज फील्ड द्वारा पैदा हुआ वोल्टेज कब बढ़ेगा, तो शंट फील्ड में हुए वोल्टेज ड्रॉप से अधिक रहता है। ठीक है, इसको भी ध्यान रखिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अंठानवे पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि लगातार कार्य करने वाले डीसी जनित्र के इंसुलेशन प्रतिरोध का मान कम होने का कारण क्या है? यहाँ पर रीजन पूछ रहा है आपसे। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात आर्मेचर तथा रॉकर आर्म पर कार्बन चूर्ण जमा हो जा, जाने के कारण। अर्थात हम कह सकते हैं कि लगातार कार्य करने वाले डीसी जनित्र के इंसुलेशन प्रतिरोध का मान आर्मेचर तथा रॉकर आर्म पर कार्बन चूर्ण जमा हो जाना, कार्बन चूर्ण जमा होने का उसका क्षरण होने लगता है। ठीक है, यही आपका रीजन बनता है। तो यहाँ पर हम बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर निन्यानवे पे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी डीसी जनित का आउटपुट निम्न समीकरण से दर्शाया जाता है, अर्थात इसमें से कौन से समीकरण का दर्शाया जाता है। तो देखिए दोस्तों आउटपुट की यहाँ पर बात कर रहा है तो किसी डीसी जनित का आउटपुट जो होता है ये आपका सूत्र होता है ई बराबर V plus I A into R A होता है। इस समीकरण द्वारा दर्शाया जाता है, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में हमारा दिया गया है बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। अर्थात इसमें यदि पूछ दिया जाए कि ई क्या है तो ये आपका जो ई दिया गया है इसको हम बोलते हैं विद्युत वाहक बल, और इसमें जो भी आपका दिया गया है ये इसको बोलते हैं सप्लाई वोल्टेज, और इसमें जो आपका आई है ये आपका आर्मेचर धारा है, और आर ए क्या है, आर्मेचर प्रतिरोध है, इसको ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सौ पे। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी जनित की दक्षता होती है साठ से अस्सी प्रतिशत या सत्तर से अस्सी प्रतिशत या पचासी से पंचानवे या सौ प्रतिशत। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए डीसी जनित की दक्षता जो होती है पचासी से पंचानवे प्रतिशत तक होती है, और जनित द्वारा उत्पन्न आउटपुट विद्युत शक्ति और उसे प्रदान की गई इनपुट शक्ति का आउटपुट जनित की दक्षता कहलाता है। और दक्षता के यदि सूत्र पूछ दिया जाए आपसे तो आप कहेंगे V I L upon V I A. ठीक है, तो अर्थात हिंदी में यदि बात किया जाए तो दक्षता बराबर आपका होता है आउटपुट विद्युत शक्ति अपान उत्पन्न विद्युत वाहक बल। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही क्वेश्चन कवर किया गया था। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। पसंद आएगा तो वीडियो पे एक लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा।